गाजा में लगभग एक साल तक हमास के साथ लड़ने के बाद अब इसराइल में लेबनान में हिजबुला के साथ नया मोर्चा खोल दिया लेबनान में पेजर्व स्पोर्ट के बाद अब इसराइल ने बेरूद में हिजबुला के गड़ पर बंबारी शुरू कर दी जिसमें 500 से जादा लोग मारे जा चुके हैं इस बीच खबर आ रही है कि हवाई हमले के बाद अब इसराइल लेबनान में जमीनी अभियान शुरू करने की तैयारी कर रहा है लेबनान में इसराइल का सामना है जो इरान का सबसे ताकतवर प्रोक्सी है हिच्जबुल्ला की ताकत को समझने से पहले ये ध्यान देना जरूरी है कि हमास के खिलाव करीब एक साल से जारी लड़ाई ने इसराइली सेना पर बहुत दबाव डाला है सैनिकों को बहुत आराम मिल रहा है इसराइली अधिकारी सैनिकों की कमी का हवाला दे रहे हैं अर्थ विवस्था पर भारी दबाव है और युद्ध विराम और बंधक समझोते के लिए जनता का दबाव बढ़ रहा है हमास के इसराइल पर घातक हमले के अगले दिन से ही हिजगुला और इसराइली सेना के बीच बॉर्डर पर गोली बारी हो रही है पिछले सफ़ता ये तनाव चरम पर पहुँच गया जब इसराइल ने हिजगुला के इस्तमाल किये जाने वाले पेजर और वाखी टॉकी में विस्पोर्ट करके हजारों लोगों को घाल कर दिया इसके बाद से दोनों ने एक दूसरे पर हमले तेज कर दिये इस बीच विशशग्यों का कहना है कि इसराइल अगर हिजगुला के साथ सीधे युद्ध में उतरता है तो उसके लिए ये जंग हमास के साथ हुए मुकाबले से बहुत अलग होगी विशशग्यों ने इसराइल को कीमत चुकाने के लिए तैयार रहने को कहा है योल गुजांसकी तेलवीव इस्थित राष्ट्रिय सुरक्षा अध्यन संस्थान में वरिष्ट सोध करता है वे तीन प्रधानमंत्रियों के अधीन इसराइल की राष्ट्रिय सुरक्षा परिशद में काम कर चुके हैं का मानना है कि हिजबुला देश के अंदर एक अलग देश है जिसके पास विशिष्ट सैन निशमता है इरान के सबसे करीबी प्रॉक्सी के रूप में शिया चरम पंती समू हिजबुला ने पिछले कुछ सालों में नकेवल एडवांस हत्यारों का प्रदर्शन किया है उसने यमन और इराक समेट मध्यपूर्व में अपने सहयोगियों के साथ इसराइल के खिलाफ एक रणनितिक घेरा भी बनाया है सैने विशशग्यों का अनुमान है कि हिजबुला के पास तीस हजार से पचास हजार लड़ाके है हालाकि इस साल हिजबुला नेता हसन नस्राला ने दावा किया कि समू के पास एक लाख से जादा लड़ाके और रिजर्व सैनिक है विशशक्यों के मुताबिक समू के पास एक लाग बीस हजार से दो लाग रॉकेट और मिसाइल मौजूद है हिजबुला का सबसे बड़ा सेंध हत्यार बैलिस्टिक मिसाइल है जिसके हजारों में होने का अनुमान है इनमें 200-300 किलो मीटर की दूरी तक मार करने वाली 1500 मिसाइल शामिल है बीते सब्ता के आखिर में हिजबुला ने कहा कि उसने फादी एक और फादी दो मिसाइल से इसराइल के रामट डेविड एयर बेस को निशाना बनाया ये बेस लेबनान सीमा से 48 किलो मीटर अंदर है इसराइल के पास हिजबुला के मुकाबले बहुत बहतर सैने शक्ती है लेकिन इरान समर्थित समू के पास 500 किलो मीटर तक की मारक शमता वाली मिसाइले है ये पूरे इसराइल को कवर कर सकता है हाला कि इसे इसराइल के iron dome air defense system को बाइपास करना होगा इसराइल एक छोटा सा देश है और इसकी सैन शक्ती असिमित नहीं है गुजांस्की ने इसराइल की चुनौती का जिक्र करते हुए बताये कि लेबनान की और संसाधनों को मोडने का मतलब ये नहीं है कि गाजा युद्ध खत्म हो गया है इसराइली विशलेशकों और सेना के अधिकारियों ने भी बार-बार कहा है कि IDF कमी से जूज रहा है हमास के साथ युद्ध की शुरुवात में IDF ने 2,95,000 रिजर्विस्ट की भरती की लेकिन ये संख्या अब परियाप्त साबित हो रही है ऐसे में हिजबुला के खिलाव जमेनी जंग शुरू करने में इसराइल को चुनोतियों का सामना करना पड़ेगा